हरे कृष्णा, राधे राधे। आज की इस वीडियो में हम मोहिनी एकादशी व्रत पारण पर बात कर रहे हैं। मोहिनी एकादशी व्रत पारण किस समय किया जाएगा, क्या खाकर हमें मोहिनी एकादशी व्रत का पारण करना चाहिए। एकादशी व्रत का पारण एकादशी व्रत करने से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। यदि व्रत का पारण सही तरीके से सही समय पर नहीं किया जाए तो एकादशी व्रत का पुण्य फल नहीं प्राप्त होता है। तो आइए जानते हैं इस बार यानी साल 2023 में मोहिनी एकादशी व्रत पारण किस समय किया जाएगा। एकादशी व्रत का पारण द्वादशी तिथि में किया जाता है। द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी एक मई सोमवार की रात दस बजकर दस मिनट से, जिसका समापन दो मई मंगलवार की रात ग्यारह बजकर सत्रह मिनट पर हो जाएगा। तो इसीलिए मंगलवार यानी दो मई को ही एकादशी व्रत का पारण किया जाएगा, जिसका समय रहेगा सुबह पाँच बजकर चालीस मिनट से आठ बजकर उन्नीस मिनट के बीच। तो ये शुभ समय है, इसी में आपको एकादशी व्रत का पारण करना चाहिए। इस दिन राहुकाल का समय रहेगा तीन बजकर अड़तीस मिनट से पाँच बजकर सत्रह मिनट के बीच। पाँच बजकर चालीस मिनट पर सूर्योदय होगा और पाँच बजकर चालीस मिनट से आठ बजकर उन्नीस मिनट तक के बीच आप व्रत का पारण कर सकते हैं, पूजा कर सकते हैं। एकादशी व्रत के लिए जो आपको दान देना है वो दे सकते हैं। अगर आप ब्राह्मण घर बुलाकर भोजन कराते हैं तो वो भी आप इस समय में कर सकते हैं। ये बहुत ही शुभ समय है। मोहिनी एकादशी व्रत पारण क्या खाकर करें? देखिए, वैसे तो एकादशी व्रत का पारण भुने चने के साथ किया जाता है, ताज़ा भोजन बनाकर और उसमें चावल बनाए जाते हैं उसके साथ किया जाता है। लेकिन जिन लोगों का प्रदोष व्रत भी होता है वो अन्न खाकर एकादशी व्रत का पारण नहीं कर सकते। तो ऐसे में आप गंगा जल या तुलसी दल से या फलों से, फलों के जूस से भी एकादशी व्रत का पारण कर सकते हैं। वैसे तो मोहिनी एकादशी व्रत का पारण दूध पीकर या दूध से बनी वस्तुएं खाकर, दूध से बनी कोई मिठाई खाकर करना चाहिए। एक बात का ध्यान रखें, आप जिस भी वस्तु से अपने एकादशी व्रत का पारण कर रहे हैं सबसे पहले उसे भगवान को भोग लगाएं, तभी आप उसे प्रसाद रूप में ग्रहण करें और अपने एकादशी व्रत का पारण करें। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। हरे कृष्णा, राधे राधे।